Welcome to cooking shooking with Priya. आज मैं आपको मार्केट के जैसे bun घर पे ही बनाकर दिखाऊंगी, बहुत ही आसान तरीके से। इसके लिए हम किसी विशेष सांचे का यूज़ नहीं करेंगे और मैं ये bun आपको कढ़ाई और माइक्रोवेव दोनों में ही बनाकर बताऊंगी। तो चलिए बिना समय गवाए हमारा वीडियो शुरू करते हैं।
2 कप हमें चाहिए मैदा और 2 कप के अलावा हमें 2 टेबल स्पून मैदा और चाहिएगा। 1 और आधा चम्मच मैंने यहाँ पर लिया है ड्राई ईस्ट। ये मार्केट में आसानी से मिल जाता है और आप चाहे तो ऑनलाइन भी इसे ले सकते हैं। 3 टेबल स्पून मैंने यहाँ पर लिए है मोटी वाली शक्कर और 3 टेबल स्पून ही मैंने यहाँ पर लिया है मिल्क पाउडर। यदि आपके पास मिल्क पाउडर ना हो तो आप नहीं भी डालें। 1 टेबल स्पून मैंने यहाँ पर लिया है दूध। 2 से 3 टेबल स्पून मैंने यहाँ पर लिया है रिफाइंड ऑयल, इसके जगह आप बटर भी ले सकते हैं। हाफ टी स्पून हमें चाहिएगा नमक। ये देखिए आधा कप हमने इसमें पानी डाला है। गैस की जो फ्लेम है वो बिल्कुल कम पे है। तो ये 2 टेबल स्पून हमने मैदा लिया है, ये इसमें हम डाल देंगे और अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे। बिल्कुल भी इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए। गैस की फ्लेम को अभी हमें कम ही रखना है जब तक कि अच्छे से मिक्स नहीं हो जाता। यदि आप तेज कर देंगे तो इसमें जो है लम्स हो जाएंगे, गुठलियां पड़ जाएगी। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। गैस की फ्लेम को थोड़ा सा हम तेज करेंगे और इसको थोड़ा सा गाढ़ा होने देना है हमें, ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं करना है। ये देखिए इस तरह का हमें इसका मिश्रण करना है तैयार। तो गैस के फ्लेम को अब हम बंद कर देते हैं। मैदा में अब हम मिलाएंगे शक्कर, जो यीस्ट लिया है वो भी हम इसमें मिक्स करेंगे, मिल्क पाउडर, नमक। जो हमने मैदे का पेस्ट बनाया है वो हम डालेंगे। ज़्यादा ठंडा ना हो, तुरंत ही हमें इसमें डालना है। तो इसको भी अब हम इसमें डाल देते हैं। इसको हमें ठंडा नहीं करना है। सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें पानी ऐड करेंगे। हमें नरम डो ही लगाना है। इस तरह का हमें इसका नरम डो लगाना है। ये देखिए खूब अच्छी तरह से हमें इसको मथना है। इस तरह 10 से 12 मिनट तक हमें इसको मथना है। थोड़ी सी हम चिकनाई लगा लेंगे और खूब अच्छी तरह से हम इसको मथेंगे। ये स्टेप करना हमें बहुत ही जरूरी है। इस तरह देखो खूब अच्छे से मैंने इसको मथ लिया है। अब हल्की सी हम इस पे चिकनाई लगाएंगे ताकि ये हाथ पे हमारे चिपके नहीं। अब यहाँ पर मैंने खाली बाउल लिया है, इसको भी मैंने अच्छी तरह से चिकनाई लगा दी है। तो जो डो अभी हमने लगाया था वो इसमें अब हम ट्रांसफर करेंगे। डो को हमने बाउल में ट्रांसफर कर लिया है। हल्का सा हम इस पे तेल लगा देंगे और अच्छी तरह से इसको सेट होने के लिए अब हम रख देते हैं। इसको हमें ढक के रखना है। तो 1.5 घंटे के लिए मैं इसको सेट होने के लिए ढक के रख देती हूँ। फिर जब 1.5 घंटा हो जाएगा फिर हम इसको चेक करेंगे।
अब हम इनको खोलकर चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं बैटर जो है हमारा फूल के दुगुना हो गया है। इसको अब हम एक प्लेट में निकालेंगे। तो प्लेट पे मैंने चिकनाई लगा दी है। बहुत ही अच्छा जो है बैटर हमारा सेट हो गया है। ये देखिए कितना अच्छा फूल गया है। तो इसको अब हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। हल्की सी हाथ पे हम चिकनाई लगा लेंगे और बैटर को जो है हमें अच्छी तरह से फिर से इसमें जो हवा भर गई है वो हमें निकालनी है। तो 5 से 6 मिनट तक हमें कंटिन्यू इसको इस तरह मथना है, जिससे जो है सारी एयर इसकी निकल जाए। इस तरह हमें इसको मलना है। बिल्कुल हमें इसको पहले जैसा जो है डो हमारा तैयार करना है। सारी हवा जो है इसकी हमें निकालनी है। जितना हम अच्छा इसको मैश करेंगे उतना ही जो है रिजल्ट भी हमारा अच्छा आएगा। अब डो को जो है हम इक्वल भाग में डिवाइड कर देते हैं। बिल्कुल हमें इसके बराबर बॉल बनानी है, तो इसको थोड़ा हम लंबा कर लेते हैं ताकि बॉल का साइज जो है एक सा रहे। थोड़ी सी चिकनाई लगाकर हम छोटे छोटे से जो है इसके लोहे कट कर लेंगे। इससे भी जो है बीच में क्रैक नहीं आनी चाहिए। ये देखिए बिल्कुल हमें इस तरह रखना है। तो इस तरह सारी बॉल जो है हमने बना ली है। तो bun बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 6 कटोरियाँ ली है। इसको हम अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। मार्केट में भी bun बनाने के सांचे आते हैं, लेकिन आज हम कटोरी से ही bun बनाएंगे क्योंकि सभी के पास जो है सांचे अवेलेबल नहीं रहते हैं। एक खास ट्रिक है ये हमारे bun बनाने की, जो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो इस तरह सभी कटोरियों को जो हम ग्रीस कर लेंगे। यहाँ पर मैं इनको रिफाइंड ऑयल से ग्रीस कर रही हूँ। बिल्कुल अच्छे से हमें इसको ग्रीस करना है। जिस साइज की हमारी लोई है उसके अकॉर्डिंग ही हमें कटोरी लेनी है। तो सभी को मैंने ग्रीस कर लिया है। अब जो bun हमने बनाया था वो इसमें हम एक एक करके रखेंगे। आप चाहे तो नीचे ब्राउन पेपर या बटर पेपर भी लगा सकते हैं। अब एक एक bun को हम इसमें रखेंगे और अच्छे से धीरे से हम इसको प्रेस करेंगे। हमारी जो लोई है वह कटोरी के बिल्कुल आधी होनी चाहिए, ज़्यादा भरी हुई नहीं होनी चाहिए। सभी को मैंने अच्छी तरह से कटोरी में रख दिया है। तो आधे घंटे के लिए हम इन्हें ढक कर रख देते हैं ताकि ये फूल कर दुगुने हो जाए। उसके बाद हम इनको बेक करेंगे।
आधा घंटा हो गया है, तो चलिए अब हम इन्हें देख लेते हैं। आप देख सकते हैं जो bun हमने रखे थे वो अच्छे फूल गए हैं, काफ़ी ऊपर आ गए हैं। पहले जब इन्हें हमने रखा था तो वो आधी कटोरी से भी कम थे और अभी देखिए कितने अच्छे फूल गए हैं। तो इन्हें अब हम बेक करेंगे। तो आज मैं आपको दो तरह से बेक करना सिखाऊंगी, एक माइक्रोवेव में और एक कढ़ाई में। दो तरीके से मैं आपको बताऊंगी, जो तरीका आपको अच्छा लगे आप उसमें कर सकते हैं।
तो सबसे पहले हम कढ़ाई को प्री हीट कर लेते हैं। कढ़ाई प्री हीट होती है तब तक हम इनको एक बार ढक देंगे। तो मैंने यहाँ पर एल्यूमिनियम की कढ़ाई ली है, इसमें ये स्टैंड हम लगा देंगे। आपके पास स्टैंड नहीं है तो आप प्लेट भी रख सकते हैं। इस तरह की मैं प्लेट इसमें रख देती हूँ। अब इसको हम ढक देते हैं और 5 से 10 मिनट के लिए इसको हम गर्म होने देंगे। ये गर्म होता है तब तक हम माइक्रोवेव को भी प्री हीट कर लेते हैं। माइक्रोवेव पे कन्वेक्शन मोड पे हमें 180 डिग्री पर इसको प्री हीट करना है। आप चाहे तो OTG या ओवन में भी 180 डिग्री पर प्री हीट करके बना सकते हैं। जब तक प्री हीट होता है हम इस पे मिल्क लगा लेते हैं। तो सभी बॉल पे हमें अच्छे से मिल्क लगाना है। मिल्क लगाने से जो है कलर अच्छा आता है। इस तरह हम सभी पे लगा लेते हैं। इस तरह सभी पे मैंने मिल्क लगा दिया है। तो इन्हें अब हम बेक होने के लिए रख देते हैं। कढ़ाई और माइक्रोवेव भी हमारा प्री हीट हो गया है। तो सबसे पहले हम कढ़ाई में रख देते हैं, बहुत ध्यान से हमें रखना है। इस तरह इसमें मैंने 3 कटोरी रख दी है। अब इसको हम बंद कर देंगे और बंद करने के बाद मीडियम फ्लेम पे हमें इसको पकाना है, बेक करना है। इसको बेक होने में हमें 20 से 25 मिनट का टाइम लगेगा। अब हम माइक्रोवेव में भी रख देते हैं। तो अभी हमने माइक्रोवेव में भी रख दिया है। तो माइक्रोवेव के कन्वेक्शन मोड पे 180 डिग्री पर हमें इसको बेक करना है 10 से 15 मिनट तक।
bun हमारे सिक चुके हैं तो इन्हें अब हम निकाल लेंगे। अब हम कढ़ाई के bun भी चेक कर लेते हैं। तो धीरे से हम बड़ी सावधानी से इसको उठाएंगे क्योंकि कढ़ाई बहुत गर्म है। आप देख सकते हैं ये bun भी हमारे सिक चुके हैं, कितने अच्छे बेक हुए हैं, आप देख सकते हैं इनको। तो इन्हें अब हम निकाल लेते हैं और गैस की फ्लेम को बंद कर देना है। सभी bun को हमने निकाल लिया है और एक प्लेट में रख लिया है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे bun जो हमारे सिक कर तैयार हुए हैं। इस तरह हम माइक्रोवेव और कढ़ाई दोनों में ही bun बना सकते हैं। bun अभी गर्म है तो bun पे हमें रिफाइंड ऑयल या बटर लगाना है। तो सभी पे अब हम लगा देते हैं। ये स्टेप हमें गरम गरम में ही करना है। तो इस तरह सभी पे मैंने लगा दिया है। अब bun को ढककर हम 10 मिनट के लिए रख देते हैं ताकि ये थोड़े ठंडे हो जाएं। 10 मिनट हो गए हैं तो इन्हें हम हटा देते हैं और हम चाकू की सहायता से इन्हें निकालेंगे। थोड़ा गर्म है अभी हमें, तो बड़ी सावधानी से निकालना है। इस तरह चाकू की हेल्प से हमें इसको किनारों से छुड़ाना है। अब हम bun को निकाल लेते हैं। बहुत ही अच्छा bun बनकर हमारा तैयार हुआ है।
सारे bun को हमने निकाल लिया है। बहुत ही अच्छे bun हमारे बनकर तैयार हुए हैं। थोड़ी देर के लिए हम इन्हें और रख देते हैं। आप चाहे तो गर्म भी खा सकते हैं, लेकिन इन्हें यदि हम थोड़ी देर के लिए रख देंगे तो ये और अच्छे से सेट हो जाएंगे। तो ढककर हम इन्हें रख देते हैं 2 से 3 घंटे के लिए। 2 से 3 घंटा हो गया है, तो अब हम खोल के देख लेते हैं। देखिए कितना अच्छा bun हमारा बनकर तैयार हुआ, आप देख सकते हैं कितना स्पॉन्ज और फ्लफी bun हमारा बनकर तैयार हुआ है। इस तरह हम घर पे भी मार्केट स्टाइल का bun बनाकर तैयार कर सकते हैं। मैंने ये मैदे के बनाए हैं, आप चाहे तो गेहूं के आटे के भी बना सकते हैं। bun बनाते समय हमें इतना ही ध्यान रखना है कि इसका जो हम डो लगाएंगे वो ज़्यादा हार्ड नहीं लगाना है, हमें नरम ही लगाना है। उम्मीद है आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। यदि आई है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करना न भूलें। मेरे और भी वीडियोस देखने के लिए ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप उन्हें देख सकते हैं। यदि आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम या ट्विटर पर फॉलो करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन पर दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। Thank you for watching my video. आपका दिन शुभ रहे।